हेलो गाइस, स्मेंटिक वेब सुलीशन की जाने से मैं महभूब और हमारी ग्राफिक C++ की सीरीज स्टार्ट है जिसकी पिछली वीडियो लेक्चर नमबर 10 में हमने देखा हाउ टू में का लोडिंग बार, हमने एक लोडिंग बार बनाई और उसको रन करके देखा एर में जैसे जान फैर जैसर फेर सबस्ट के साथ के साथ हमने ठाव हमारी जो प्रोग्राम में यूज होनी कि हमारे की बोर्ड की उपर अप एरात की है उस prepared हुट है जो जो यहों की आई की बार्य वो एटी है लेफ्ट की 75 है indich जो ना इसको यूज़ करते हुए हम अपना प्रोग्राम बनाएंगे और उसको रन करके देखेंगे उसको समझेंगे सो इसको देखते हैं प्रोग्राम के ज़िए 3 मैंने open किया moving object इसकी कोडिंग है simple मैंने hash include ios team koneo.h function यूज़ किया, graphics.h function यूज़ किया, dose.h function यूज़ किया, dose.h function यूज़ किया, dose.h function यूज़ हम क्यूज़ करते हैं जैसे कि हमने loading bar जो हमने बनाए थी previous वीडियो में उसमें देखा था कि dose.h function हम यूज़ करते हैं delay के लिए या clear device के लिए delay function हम अपनी जो execution है उसकी speed को control करने के लिए करते हैं और control करने के लिए करते हैं और जो हमारी वो है dose.h हमारी जो clear device है उसको function उसको control करने के लिए करते हैं कि एक दफ़ा हम अपनी input ले ली है ये clear device और clear screen से same function यूज़ करते हैं clear screen हमारी normal जो c++ की coding आउस में काम करती है और clear device हमारी graphics में काम करती है इसमें simple हमने किया कि या एक character लिया है inter gg detect और graphics को graphics mode activate किया और एक rectangle बनाई है हमने rectangle को move करवाना है तो उसके हमने चार parameter को पहले से value अजान कर दी और दो parameter अजाफी लिए है मैंने y is equal to 0 और x is equal to 0 means कि ये हमारी x axis और y axis को देखेंगे उसके बाद while character not is equal to 113 113 ask की value है q की जो हमारा keyboard पे q बटन है उसकी 113 ask की value है हमने एक rectangle ड्रा की while जब तक के हम क्यों नहीं दुबाते तब तक हम control करते रहें उसके बाद एक rectangle ड्रा करने के बाद हमने condition लगाई कि अगर keyboard हीट होता है means कि अगर हम कोई भी की को press करते हैं कोई भी की को हमने press किया if keyboard हीट का function आप कोई किसी भी की को हमने press किया है ठीक है तो उसको press किया है तो वो एक character ले और character ले कि वो किसमे CH में रिखवा ले CH में रिखवाने के बाद उस पे switch लग जाए means कि इसका फाइदा ये है कि आपको जब भी means कि आपने right arrow की press किया है तो आपको इंटर दुबाने की जरूरत नहीं पड़ेगी ये वैसे काम करेगा उसके पर ये switch में है switch के बाद मैंने 77 case जी है 77 case आपको पता है कि ये right side की तरफ move होगा तो right side की तरफ जब भी rectangle move करवानी है तो उसकी x की value हमेशा increase होगी तो x की उपर हमने 0 ली थी तो initial declare किया था तो यहाँ पर x की value हमने 1 दे दी और y वैसे 0 रहने दी है क्योंकि right की जब भी हम press करेंगे तो ये right side जाएगा ना के नीचे की जरुफ नीचे की तरफ इसको means के y axis पे कोई असल नहीं होगा ऐसे 75 करेंगे तो ये उपर की तरफ पीचे की तरफ जाएगा means के हमारी left side की तरफ जाएगा तो इसमें y वैसे ही रहेगा और x की value decrease होगी इसी तरह 80 function हमने case 80 में देखा 80 हमारे जो है वो नीचे की तरफ down y axis इस पे फरक पड़ेगा x axis सेम रहेगा down arrow की है 72 हमारी up arrow की है अब arrow की में क्या होता है कि हमारा y axis minus 1 होगा decrease होगा और x axis सेम रहेगा उसके बाद break और case q case q means कि अगर आप q press करते हैं तो आपका वो जो program break हो जाए उसके बाद मैं ये increment किया i में increment किया, j में increment किया l में increment किया और m में increment किया means कि जो हमने variable जो हमने pixel rectangle के दिये है हमने increment कर दिया ताकि हमारी value जो हमारी rectangle है वो run हो सके और delay मैंने one किया कि delay millisecond में देते है delay one किया है कि उसकी speed जो है वो one हो सबसे fast हो उसे बाद clear device function ये use किया clear device अगर आप function नहीं use करते मैं इसको remove करता हूँ जी अब मैं इसको run करता हूँ तो clear device function का इसका ये नुकसान होगा कि जो भी हम rectangle move करवाएंगा तो previous value जो हमारी output है input है वो उसको remove नहीं करेगा तो इससे बचने के लिए हमने clear device function ये use किया है clear device function हमने use किया clear device function जब जो ये use किया तो हमारी जो previous output है वो उसको हमसे move करवाने से वो raise करता जाएगा नीचे down की मैंने press की up की right की और left की right की press की और left की प्रेस की तो जैसे जैसे हम इसको press करते जाएंगे ये हमारी output वैसे देगा ठीक है तो ये था आज का हमारा कि कैसे कोई भी object वो आप move करवाते हैं as a practice आप circle ट्रा करके आप उसको move करवा सकते हैं उसमें two parameter देना पड़ते हैं और उसको move करना easy होता है ये तब तक हमारा input रहेगा जब तक हम क्यूँ नहीं दुआ देते जैसे मैंने क्यूँ प्रेस किया और ये terminate हो गया उमीद है कि आज का हमारा जो task था हमने मुकमल किया अगर इसमें किसी भी किसम की आपको problem हो तो आप comment कीजिए और इसकी आपको coding description वीडियो के description से मिल जाएगी तो अगली वीडियो तक हमें इजाज़त दीजिए take care, allah hafiz